होपफुली अगर कोई स्टूडेंट न्यू है तो मैं उस स्टूडेंट को कहना चाहूँगा कि आपको पहले पुरानी बेसिक्स वीडियो देखनी ही देखनी है, उसके बिना आगे आपको समझ में नहीं आएगा। जो आज एनरोल हुए हैं तो उनके लिए आज की क्लास में ज़्यादा समझ में नहीं आएगा, क्योंकि चैप्टर के अंदर आपको पिछला जानना जरूरी है। income tax के अंदर ऐसा ही रहता है कि आपको शुरू से ही पूरी चीज़ें सीखनी पड़ेगी, तभी कर पाओगे। मेरी फर्स्ट क्लास है नीशू चौधरी। हाँ, तो मैंने आपको बताया क्योंकि एक दिन छोड़ के एक दिन क्लास ले रहा हूँ और अभी ज़्यादा क्लासेस भी नहीं हुई है। residential status की I guess तीन क्लास होगी, तीन या चार होगी। और बेसिक का स्लैब रेट बेशक छोड़ देना आप, लेकिन आप बेसिक कॉन्सेप्ट और residential status देख लोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। स्लैब रेट आपको जैसे जैसे टाइम मिले, संडे मंडे, आप धीरे धीरे खत्म कर सकते हो। स्लैब रेट का इतना ज़्यादा रोल नहीं है, मैंने पहले ही करा दिया, उसका रीज़न काफ़ी बच्चे के कॉलेज में आता है तो इसलिए पहले करा दिया। तो आइए सर, हमारा चैप्टर है residential status, इस कहानी को हम आगे लेके चलते हैं residential status को। तो हमने residential status में क्या-क्या कर लिया, सारी चीज़ों को हम देख लेते हैं। तो आपको याद होगा कि residential status के अंदर एडिशनल कंडीशन में क्या था सर। एडिशनल कंडीशन में एडिशनल कंडीशन नंबर वन और यहाँ पे था एडिशनल कंडीशन नंबर टू। वन क्या था आपको, टू टाइम क्या होना है, रेजिडेंट। और एडिशनल कंडीशन नंबर टू क्या था आपका, सेवन थर्टी डेज। कितने सालों में, लास्ट सेवन ईयर में। जिन बच्चों ने क्लास देखी होगी मेरे कहने के बाद तो उनको अब बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि मैं क्या पढ़ा रहा हूं और आप क्या पढ़ रहे हो। और जिन बच्चों ने क्लास नहीं देखी होगी तो उनको दिक्कत होगी। देखो तो सर <clears throat> हम बात कर रहे हैं किसका, residential status का। residential status सेक्शन वन में, और ये सिर्फ इंडिविजुअल का residential status देख रहे हैं, तो उसके अंदर दो कंडीशन है। पहला कंडीशन कौन सा है हमारा सर, बेसिक कंडीशन, और दूसरा एडिशनल कंडीशन। अगर बेसिक कंडीशन की बात करें तो बेसिक कंडीशन में क्या था कि उसके अंदर भी दो पार्ट था, लेकिन दोनों में से कोई एक आपको फुलफिल करना होता है। कौन सा एक है बेसिक कंडीशन वन कि आपको 182 डेज इंडिया में रहना है जिस साल का टैक्स निकाल रहे हैं। दूसरा अगर वो नहीं कर पा रहे तो दूसरा कंडीशन लगेगा, that is आपका या तो 60 दिन और पिछले तीन सालों में आपका तीन सौ पैंसठ दिन, ये दोनों एक साथ कंप्लीट होना चाहिए, तभी आपका बेसिक कंडीशन माना जाएगा। कुछ इसके एक्सेप्शन केस भी है जहां पे आप दूसरा बेसिक कंडीशन को चेक नहीं करना। कौन सा बेसिक कंडीशन चेक करोगे, only basic condition number one. Sir कौन कौन से ऐसे केसेस है जहां पे सिर्फ basic condition number one, one eighty two days वाला चेक होता है? नंबर वन, अगर आप इंडियन ओरिजिन हो। इंडियन ओरिजिन क्या होता है, आप या आपके मम्मी पापा या आपके दादा दादी या आपके नाना नानी उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में बॉर्न हुए थे तो आप माने जाओगे इंडियन ओरिजिन।
जैसे कि आपका मान लेते हैं ऋषि सुनक मान लेते हैं, कल्पना चावला मान लेते हैं, और ऐसे बहुत सारे विदेशी हैं, लक्ष्मी मित्तल मान लेते हैं, जिनके माता पिता या दादा दादी इंडिया में ही पैदा हुए थे, अनडिवाइडेड इंडिया में, तो वो इंडियन ओरिजिन है। उस केस में आप 182 डेज सिर्फ चेक करोगे। दूसरा, अगर आप इंडिया से बाहर जॉब पर्पस के लिए जा रहे हो, इंडियन हो लेकिन आप इंडिया से बाहर जॉब, तो कौन सा चेक होगा, 182 डेज वाला। तीसरा, अगर आप इंडियन शिप पे क्रू मेंबर का काम कर रहे हो, एज अ वहां पे हेल्पर काम करते हो, तो आपके लिए भी कौन सा चेक होगा, 182 डेज। अब ये डेज को चेक करने का सिंपल सा तरीका है कि इंडिया में आपको कभी भी इंडिया में रहना है, कहीं भी रह सकते हो, किसी भी स्टेट में रह सकते हो, ऐसा नहीं कि एक ही जगह पे रुकना है। जिस दिन आप इंडिया में आओगे वो पूरा दिन इंडिया का माना जाएगा, और जिस दिन इंडिया छोड़ के जाओगे वो पूरा दिन इंडिया में ही माना जाएगा, भले ही एक दिन क्यों ना रुको, चाहे एक मिनट क्यों ना रुको आप। इसके बाद एडिशनल कंडीशन, जैसे ही बेसिक कंडीशन पूरी करोगे तो आप बन जाओगे रेजिडेंट। इसके साथ अगर एडिशनल कंडीशन आप पूरी कर देते हो तो आप बन जाओगे resident ordinary resident. Additional condition में भी दो कंडीशन है। एडिशनल कंडीशन नंबर वन क्या कहता है आपको, दो बार रेजिडेंट यानी दो बार बेसिक कंडीशन पूरी कर दो पिछले दस सालों में। दूसरा क्या कहता है सर, आपको सात सौ तीस दिन रहने हैं पिछले सात सालों में। अगर ये दोनों कंडीशन साथ के साथ पूरी करते हो और एक बेसिक कर देते हो तो आप क्या बन जाते हो, रेजिडेंट ऑर्डिनरी रेजिडेंट। सिर्फ बेसिक करते हो और एडिशनल नहीं कर पाते हो या एडिशनल एक भी करते हो तो आप बन जाते हो नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट। अगर आप बेसिक भी नहीं कर पाए तो आप क्या बन जाओगे, नॉन रेजिडेंट। तो हमने यहां तक पूरा का पूरा चैप्टर ओवरव्यू देख लिया था और यहां तक कर लिया है। अब इससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस करेंगे और आज आगे इस पॉइंट्स को, इसके अंदर दो एस्पेक्ट हैं, पहले जो ये एस्पेक्ट चल रहा है आज इसको खत्म कर लेंगे हम। तो चलिए आइए हम स्टार्ट करते हैं सर रेजिडेंट का आगे का पार्ट। और ये सारी चीजें ना आपको एकदम अच्छे से नोटेड होना चाहिए। अगर नोटेड नहीं हुआ, आपने नहीं देख के करा ध्यान से, तो अभी मैं सिर्फ आपको क्या सिखा रहा हूं सर, पेपर में कैसे लिखना है वो मैं चैप्टर के जैसे ही मैं क्वेश्चंस कराऊंगा तो मैं दिखाऊंगा एग्जाम में how to right. अभी मैं सिखा रहा हूं कि पहले ये तो पता चले कि भैया रेजिडेंट है, नॉन रेजिडेंट है या फिर आपका नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट है, तो वो पता चले। चलिए क्वेश्चन करेंगे तो वैसे समझ जाएंगे। कहता है R is a German national. German national मतलब भैया भारतीय तो ये है ही नहीं। कम्स टू इंडिया, इंडिया में आया पहली पहली बार 2018-19 में। कहता है ये आया 2018 और 2019 में इंडिया में आया। ड्यूरिंग प्रीवियस ईयर 18-19 और 19-20 और 20-21 और 21-22 इट वॉज इन इंडिया। कहता भैया 18-19, 19-20, बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस और इक्कीस बाईस। <clears throat> कहता है he was in India 156 days, तो यहाँ पे रुका 156 डेज और यहाँ रुका 72 डेज और यहाँ रुका 183 डेज और रह गया एक साल। तो 21-22 में आया नहीं आया 161 डेज, कितने दिन रुका 161 डेज। और यहाँ पे 2022-23, यहाँ पे 22-23 में कितने दिन रुका, 21 के बाद हमारा 22 और 23 कितने दिन रुका 84 डेज। हमें जो टैक्स निकालना है, हमें जो एग्जामिनर को बताना है इस साल का इसका residential status बताना है 22-23, क्योंकि यहाँ क्या कहता है कि आपको असेसमेंट ईयर 23-24 के बारे में बताना है। तो असेसमेंट ईयर 23-24 का मतलब आपको 22-23 का सारा डेटा तैयार करना है। तो आपको बताना है सर कि इसमें रेजिडेंट है या नहीं है, इसका स्टेटस क्या है। तो चलिए आइए जानते हैं। क्या सभी स्टूडेंट को क्वेश्चंस क्लियर हो गया कि क्या था? अब भाई यहाँ पे सबसे पहले हमें लगाना है बेसिक कंडीशन, और बेसिक कंडीशन नंबर वन अगर हम लगाते हैं तो भैया ये तो हो गया फेल, क्योंकि बेसिक कंडीशन नंबर वन क्या कहता है कि आपको कितने दिन रुकना है 182, वो तो है ही नहीं भाई 84 है। चलो आ जाओ भैया, तुम इससे बच गए तो तुम्हारे ऊपर अब लगेगा कौन सा बेसिक कंडीशन नंबर टू। इसमें क्या कहता है आपको 60 दिन रहना है, तो बिल्कुल जी 60 दिन रहना है। और इसके साथ साथ क्या कहता है आपको कितने दिन रहना है, पिछले चार सालों में तीन सौ पैंसठ दिन। तो काउंट करते हैं क्या 356 है, 156 प्लस 72 प्लस 183 और प्लस 161, हाँ जी 572 रह रहा है। तो लास्ट सालों में कितने हो गए 572 दिन रह गया। तो यानी ये ये वाला कंडीशन कंप्लीट कर दिया। तो बेसिक कंडीशन हमारा कंप्लीट हो चुका है। और कौन सा बेसिक कंडीशन पूरा किया, बेसिक कंडीशन नंबर टू। अगर यहाँ पे क्वेश्चन में कहता है कि R is a Indian origin, तो उस सिचुएशन में क्या हम इसके लिए बेसिक कंडीशन नंबर टू कम, करते हैं कंप्लीट? तो जवाब है नहीं भाई, इसके लिए बेसिक कंडीशन नंबर टू नहीं था। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ क्या बनाया है हमारा बेसिक कंडीशन नंबर वन, और बेसिक कंडीशन नंबर वन फुलफिल नहीं कर पाता और ये तो नॉन रेजिडेंट हो जाता, स्टार्टिंग में ही पता चल जाता। अब चलो, अब इसके बाद हम लगाएंगे additional condition number one. Additional condition number one क्या कहता है भैया, आपको दो बार रेजिडेंशियल प्रूफ करना है पिछले दस सालों में। तो दस साल का तो डेटा नहीं है हमारे पास, कितने साल का डेटा, एक साल का। तो एक साल का डेटा देखें <clears throat> तो यहाँ पे 182 डेज तो नहीं रहा, तो यहाँ पे अगेन ये बेसिक कंडीशन नंबर टू पे ही जाएंगे। बेसिक कंडीशन नंबर टू 161 और पिछले देख लेते हैं तीन पैंसठ दिन, बहत्तर दिन और 183 डेज, 411। तो भैया ये पूरा कर दिया, एक बार रेजिडेंट हो गया, रेजिडेंट एक बार हो गया। अब यहाँ पे 182 डेज था, यहाँ पे भी ऑटोमेटिकली रेजिडेंट हो गया, यानी ये इसने क्या कर दिया, बेसिक कंडीशन नंबर यहाँ पे तो वन ही पूरा कर दिया। तो मैंने बोला था पिछले 10 सालों में दो बार बेसिक कंडीशन पूरी करो, यानी दो बार रेजिडेंट प्रूफ करो। तो इसने दो बार रेजिडेंट प्रूफ ही कर दिया है यहाँ पे देखा जाए तो। तो दो बार जब रेजिडेंट प्रूफ कर दिया तो basic additional condition one complete. अब एडिशनल कंडीशन नंबर कौन सा चेक करोगे आप, एडिशनल कंडीशन नंबर टू को चेक करना है। एडिशनल कंडीशन नंबर टू क्या कहता है, पिछले सात सालों में कितने दिन रहना है, 730 दिन। तो भैया यहाँ पे 730 तो नहीं बन पा रहे हैं, बहत्तर और 183 और 161, तो ये बन रहे हैं सिर्फ 572, जो कि मैंने यहाँ लिखा भी था। तो भैया ये पूरा नहीं कर पाया, यानी इसने क्या करा, एक तो बेसिक कंडीशन पूरी कर दी प्लस एक कर दिया आपका एडिशनल कंडीशन पूरा। तो इस केस में इसका स्टेटस क्या होगा, फटाफट कमेंट में बता दो क्या स्टेटस होने वाला है। अभी सिर्फ मैं कैलकुलेशन पार्ट करवा रहा हूं, एग्जाम में कैसे लिखना है वो मैं बाद में बताऊंगा। तो फटाफट से बताइए इसका स्टेटस क्या होगा, जल्दी बताइए। जो बच्चे लाइव देख रहे हैं वो कमेंट में बताइए। तो हितेश का जवाब आ गया सबसे पहले, सर बोला सर ये तो NOR हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है। NOR का मतलब होता है नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट बन जाएगा, ये ये क्या बन जाएगा, नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में आगे। <clears throat> आ, रिकी पॉन्टिंग वाला ऑलरेडी हम कर चुके हैं पिछले क्लास में। और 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 कम्स इंडिया अमेरिका, चलिए ये वाला देखते हैं, थोड़ा सा आप थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन बढ़ाते जाएंगे अब। क्या कहता है क्वेश्चन में, X comes to India, X जो है come to India from America, यानी भैया ये तो बाहर का बंदा है, फर्स्ट टाइम आया दस चालीस, क्यों लिख दिया ये दस चार दो हजार बाईस में, यानी सर ये दस चार दो हजार बाईस में कहां आया, इंडिया आया। और ही return to his home country after staying पांच सात, और इसके बाद ये वापस चला जाता है कब, पांच सात दो हजार तेईस में वो कहाँ चला गया, फिर से वापस अपने गांव चला गया, मान लो अपने आ, मतलब कि अपने कंट्री चला गया। Will he resident in India, क्या ये रेजिडेंट इंडिया होगा? और असेसमेंट ईयर तेईस चौबीस के लिए आपको बताना है। तो सबसे पहले हमारे पास बस बहुत कम समय है, उससे पहले क्या इंडिया में था, तो जवाब है नहीं भैया, फर्स्ट टाइम आया ये कम्स टू इंडिया, ये मानेंगे तो कभी था ही नहीं भारत में। तो अब हम पूरा साल अगर देखें, हमें तेईस चौबीस की बात चल रही है, तो तेईस चौबीस का मतलब क्या होता है, बाईस और तेईस, और बाईस और तेईस का मतलब होता है एक अप्रैल दो हजार बाईस। तो अप्रैल का मंथ काउंट करो, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च। हमने पूरा साल लिख लिया। अब दिन गिन लेंगे। अप्रैल में क्या भारत में था ये बताओ फटाफट। भाई भारत में अप्रैल में था? नहीं भाई, भारत में अप्रैल में था। ये कब आता है? दस चार को। तो अप्रैल में तीस दिन होते हैं, तो जिस दिन आया उस दिन भी भारत में काउंट होगा। तो कितने दिन भारत में रुका ये? टोटल बीस दिन भारत के अंदर था अप्रैल में। और मई में कहाँ था बताओ? क्योंकि हाँ दस, हाँ एक दिन ये भी तो काउंट होगा, इक्कीस दिन हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, क्योंकि जिस दिन आया वो भी काउंट होगा, दस दस से काउंट करोगे। अब इसके बाद आ जाते हैं सर मई में। मई में कहाँ था ये? क्योंकि 2023 तक यहीं पे थे, तो मई में पूरे इकतीस दिन भारत में है। अब जून में बात करो, ये अभी भी भारत में ही है। जुलाई में कहाँ है? अभी भी भारत में है। कितने दिन? इकतीस दिन। अगस्त में कहाँ है? अभी 2022 ही चल रहा है, तो अगस्त में कहाँ है? अभी भी भारत में है। कितने दिन भारत में है? इकतीस दिन। सितंबर में तीस दिन, अक्टूबर में सर इकतीस दिन, नवंबर में तीस दिन, दिसंबर में भी भारत में ही है इकतीस दिन। अब ये 2023 स्टार्ट हो गया, तो जब 2023 स्टार्ट हुआ है तो वो तो जुलाई में गया है 2023 में, जनवरी में तो यहीं था। कितने दिन? इकतीस दिन। फरवरी में काउंट करो तो कितने दिन होते हैं सर? अट्ठाईस दिन। और मार्च में कितने दिन होते हैं? इकतीस दिन। इसके बाद आगे और रुकता है तो हमें अगले साल से कोई लेना देना नहीं। अगर हमें इस साल का residential status निकालना है तो हमें इससे मतलब है। आगे तो वो देखो मार्च के बाद अप्रैल में भी रुकता है और मई में चला जाता है। मार्च अप्रैल में पूरे तीस दिन रुकता है और मई के अंदर पांच दिन रुक के चला जाता है। तो ये वाला साल तो नेक्स्ट ईयर आ गया, इसका residential status हमें नहीं निकालना, हमें सिर्फ इस दायरे का ही residential status निकालना है। तो अगर टोटल डेज मैं काउंट करूं तो कितने हो जाते हैं? इक्कीस दिन, इकतीस दिन, thirty days, thirty one days, thirty one days, thirty days, thirty one days, thirty days, और फिर से thirty one days, thirty one days, twenty eight days और थर्टी वन डेज। तो भाई ये three fifty six days, three fifty six days India में रुक रहा है। इसका मतलब इसने क्या कंप्लीट कर दिया sir? Basic condition number one, basic condition one complete कर दिया है। बेसिक कंडीशन वन क्या कहता है? कितने दिन? वन एटी टू डेज, जबकि उससे ज्यादा ही है। एडिशनल कंडीशन आप यहाँ पे अगर लगाते हो तो वो फुलफिल नहीं होगा, क्योंकि इससे पहले तो वो भारत कभी आया ही नहीं। तो इसका मतलब अगर इसका residential status आपसे पूछूं तो NOR हो जाएगा। और अगर मैं आपसे पूछूं ये रेजिडेंट है या नहीं है, तो आप बोलोगे सर ये रेजिडेंट है, रेजिडेंट है। मैं पूछूं ऑर्डिनरी रेजिडेंट है या नहीं, नहीं तो सर ऑर्डिनरी रेजिडेंट तो ये नहीं है, रेजिडेंट तो है लेकिन ऑर्डिनरी रेजिडेंट नहीं है। तो इसका आंसर जवाब आ जाएगा सर रेजिडेंट। क्वेश्चन में पूछता है कि बताइए he will be resident in India of the year, तो रेजिडेंट पूछा है तो भैया ये रेजिडेंट है, यस, क्वेश्चन के हिसाब से यस, ये क्या है हमारा रेजिडेंट है।